Yes students, we had completed uh, worksheet 1. We were on page number 67. So now we will start with the worksheet 2. और वर्कशीट टू को स्टार्ट करने से पहले आपने क्लॉक के बारे में समझना है, ठीक है? तो ये देखिए बेटे, मैं ये क्लॉक के ऊपर फोकस कर रही हूँ, इसको ध्यान से देखिए। ये देखिए, ये क्लॉक है, ठीक है? जैसे आपके घर में क्लॉक होती है, ठीक है, जैसे आप क्लॉक अपनी वॉच पे बांधते हो, ठीक है, तो इसी तरह से ये जो क्लॉक है बेटे, सभी टाइप की जो क्लॉक्स होती हैं सेम होती हैं। उसमें जो ये नंबरिंग होती है ये भी सेम होती है। ट्वेल्व के बाद हमेशा वन आएगा, then two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven and वापस ट्वेल्व पे, ठीक है। ट्वेल्व के बाद वन टू थ्री फोर जब स्टार्ट होगा वापस किस पे आएगी, ट्वेल्व पे ही आएगी, ठीक है। यहाँ पे बेटे टू हैंड्स होते हैं वॉच में, आपने देखा होगा टू हैंड होंगे, एक तो छोटा वाला होगा, एक उससे थोड़ा सा बड़ा होगा, ठीक है, और एक और हैंड होता है उसका जिसको हम कहते हैं सेकंड हैंड, वो बिल्कुल बारीक सी सुई होती है, ठीक है। तो थ्री हैंड होते हैं वॉच के। अगर आपसे कोई पूछ ले कि वॉच के कितने हैंड होते हैं, then you can say three hands, ठीक है। आपके तो टू हैंड्स हैं, है ना, वॉच के थ्री हैंड्स होते हैं बेटे, लेकिन मोस्टली हम टू ही हैंड्स को देखते हैं, एक मिनट वाला और एक आवर वाला। वो आपको धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो बेटे वॉच होती है, इसमें जब हम वन टू थ्री आगे आगे मूव करेंगे तो फाइव का टेबल चलेगा। सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है, इसमें फाइव का टेबल चलेगा। अब ये देखिए आप, जब हम यहां से ट्वेल्व से अगर हम यहां पे आ रहे हैं तो इसको हम कहेंगे कि फाइव मिनट्स हो गए, ठीक है। और जब हम ट्वेल्व से टू पे आएंगे तो टेन मिनट्स हो गए, थ्री तक fifteen, then twenty, then twenty five, then thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty, ठीक है बेटे। इस तरह से ये वॉच चलेगी और आपका फाइव का टेबल चलेगा। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। ये जो नंबर लिखे हैं आपने फाइव को इस नंबर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जब आप फाइव को वन से मल्टीप्लाई करोगे यहां आएगा फाइव, फाइव को टू से करोगे मल्टीप्लाई आएगा टेन, फाइव को थ्री से करो मल्टीप्लाई फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा थर्टी, फाइव फोर जा सॉरी फाइव सेवन जा थर्टी फाइव फाइव एट जा फोर्टी फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव फाइव टेन जा फिफ्टी। बेटे फाइव इलेवन जा कितना होगा? फिफ्टी फाइव। फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी। तो अब हमने क्या सीखा? हमने ये सीखा कि ये जो टेबल है फाइव का चल रहा है और सिक्सटी तक आ रहा है, ठीक है ना? फाइव को आपने जब भी मल्टीप्लाई करवाया तो टेन तक मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करवाया है है ना? आपने टेबल यहीं तक ही किया है, फाइव टेन जा फिफ्टी, लेकिन ये ट्वेल्व तक है फाइव का टेबल। ठीक है बेटे, यहाँ तक इतनी बात क्लियर हुई आपको? अब जब ये सिक्सटी तक आया तो अब हमें क्या पता चला कि one hour equal to sixty minute. Okay, one hour में आवर क्या होता है बेटे? घंटा। एक घंटे में सिक्सटी मिनट होते हैं। ये मिनट ही तो चल रहे हैं, ये जो टेबल चल रहा है फाइव का। ठीक है, ये बात क्लियर हुई आपको? अब देखिए, अब मेन क्वेश्चन पे आइए बेटे। I get up six o'clock in the morning. मैं छह बजे सुबह उठता हूं। ठीक है, तो सिक्स ओ क्लॉक कैसे बनाएंगे वॉच में बेटे? सिक्स ओ क्लॉक टाइम आपको सिक्स सिक्स बताना है, तो इसका मतलब जो छोटी वाली सुई होगी यानी कि जो अवर हैंड होगा बेटे वो सिक्स की तरफ होगा और पूरे सिक्स ओ क्लॉक है, और थोड़ी सी जो बड़ी सुई होगी वो ट्वेल्व की तरफ होगी। ठीक है, जब ट्वेल्व पे आएगी तभी हमारे पास कंप्लीट टाइम होगा। अगर सेवन ओ क्लॉक बताना है तो जो सिक्स पे सुई है इसको सेवन पे कर देंगे और ये वाला जो हैंड है इसको हम ट्वेल्व पे कर देंगे। ठीक है, ट्वेल्व पे ही रहेगा। एट ओ क्लॉक तो ये बड़ी वाली सुई ट्वेल्व पे और छोटी वाली एट पे। इसी तरह से बेटे क्वेश्चन चलेगा।